हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं BTSC ANM 10709 vacancy के लेकर कि आपका काउंसलिंग कब से होने जा रहे हैं, साथ ही आपका रिजल्ट कब तक प्रकाशित कर दिए जाएंगे। क्योंकि बीटीएससी का जो पिछले वाला वैकेंसी था उनका नियुक्ति प्रमाण पत्र कल के डेट में ही मिल गया है, तो वो हम नोटिस भी आपको दिखाएंगे कि किनको नियुक्ति प्रमाण पत्र दिया गया। और आपका इसके बाद जो बीटीएससी का वैकेंसी है उसमें आप लोग का ही नंबर है, तो बहुत जल्द आप लोग का ही रिजल्ट आने वाले हैं। तो हम सारे कुछ इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि किस डेट को आपका रिजल्ट देखने को मिलेंगे और किन स्टूडेंटों को अभी तक नियुक्ति प्रमाण पत्र दे दिया गया, ये सारे कुछ हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। साथ ही हम बताएंगे कि आपका कट ऑफ क्या रहने वाले हैं और किस डेट को कट ऑफ आपका प्रकाशित किए जाएंगे। तो चलिए हम लोग वो बीटीएससी का नोटिस देख लेते हैं जिसमें कि नियुक्ति प्रमाण पत्र से संबंधित दिया गया है और जो कि आप पे भी ये नियम लागू होंगे। आप देख सकते हैं कि बीटीएससी की थी ही इसका भी वैकेंसी निकाल, ये तो पथ विभाग है और इसमें ही था। इसके साथ ही कह सकते हैं कि जो फूड एनालिसिस मत्स्य पालन वाला था उसका भी ज्वाइनिंग लेटर कल के डेट में आप देख सकते हैं कि 27/9/2022 को डेट में दिया गया, जो कि मत्स्य पालन वाला जो वैकेंसियाँ थी वो बीटीएससी के थ्रू ही सारा प्रोसेस किया गया। तो आपके आपसे पहले वाले वो वैकेंसी थी तो उसको पूर्ण रूप से अब क्लियर कर कर लिया गया है। कह सकते हैं कि ज्वाइनिंग लेटर दे दिया गया, तो अब उसमें कोई बात ही नहीं है, अब वो जाके अपने पोस्टेड होंगे और ज्वाइन करेंगे, उसके बाद पेमेंट उठाएंगे, तो उनका सारा प्रोसेस हो गया है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं माननीय मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री द्वारा ही नियुक्ति प्रमाण पत्र वितरण समारोह ज्ञान भवन में दिनांक 27/9/2022 27 सितंबर को साढ़े तीन बजे के बाद वहाँ पे सारे अभ्यर्थी को उपस्थित होने के लिए बोला गया था और सारे के नियुक्ति प्रमाण पत्र अपने हाथों से दिया। तो आप लोग का भी नियुक्ति प्रमाण पत्र जो होंगे वो तेजस्वी यादव जी खुद अपने हाथों से वितरण करेंगे। तो आप लोग भी तैयार रहे क्योंकि बहुत जल्द आप लोग का रिजल्ट भी आने वाले हैं। तो रिजल्ट आप क्योंकि बीटीएससी का जो भी पिछला वैकेंसी थी उसका भी क्लियर कर रहा है, तो जो बचा हुआ अब जो नेक्स्ट जो उनका वैकेंसी है उसको बहुत ही जल्दी तेज़ी से उनका भी काम करेंगे, क्योंकि पिछले वाले वैकेंसियाँ थी तो पहले उसका क्लियर करना ज़रूरी था, क्योंकि पहले वो आए थे, इसके बाद ही आप लोगों का वैकेंसी निकाला गया, सारे कुछ दिया गया था एडवर्टाइजमेंट, उसके बाद कौन कौन कह सकते हैं कि रजिस्ट्रेशन का डेट दिया गया। तो आप लोगों का रजिस्ट्रेशन के डेट थोड़ा पंद्रह दिन बढ़ा दिया गया, इसलिए डेट थोड़ा सा डिले देखने को मिल रहे हैं, नहीं तो आपको इस मंथ में ही रिजल्ट आपका मिल जाता है। लेकिन नेक्स्ट मंथ में आपको अक्टूबर में आपका रिजल्ट मिल जाएंगे और बहुत ही जल्द सेकेंड वीक तक आपका रिजल्ट देखने को मिल सकता है। उससे पहले भी आपका कह सकते हैं ये कट ऑफ जारी किया जा सकता है कि इतने कट ऑफ रहेंगे बीटीएससी की तरफ से। तो देखते हैं कि क्या कुछ बीटीएससी की तरफ से कब तक उनका कट ऑफ जारी किया जाता है और जैसे ही बीटीएससी की तरफ से कट ऑफ जारी किए जाएंगे हम आपको सारे कुछ बताएंगे। और वैसे हम आपको बताए थे कि थोड़ा मार्क के लिए कम होंगे भी तो आप आप वहाँ पे आपत्ति दर्ज कर सकते हैं कि आपका स्पष्टीकरण मांगे, आपत्ति दर्ज करने के लिए बोला जाएगा तो उसके यदि आपको लगेगा कि कम है तो वहाँ पे आपको नंबर बढ़ सकता है, तो उसके लिए आप लोग चिंता नहीं करें और बहुत ही जल्द आपको रिजल्ट देखने को मिलेंगे। तो बेफिक्र रहिए और मेला का एंजॉय करिए, क्योंकि अभी नवरात्रा चल रहा है तो इस वजह से ही थोड़ा सा ऑफिस भी बंद ही हो जाएंगे। दो दो तीन रोज़ के बाद अब ऑफिशियली वर्क भी थोड़ा बंद हो जाएंगे। इससे पहले यदि आप लोगों का कटअप दे दिया गया तो ठीक है, नहीं तो अब दुर्गा पूजा के बाद ही आप लोगों का कटअप प्रकाशित किए जाएंगे। तो चलिए हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जैसे कि अनुमानित लग रहा है कि बहुत ज़्यादा आप लोगों का कटअप दे दिया जाएगा तो हम लोग उस पर बात करेंगे जैसे BTSC की तरफ से कटअप आएगा। वैसे हमने कटअप के रिगार्डिंग एक वीडियो बनाए थे, उसमें हम एनालिसिस करके कटअप के बारे में बताए थे, तो वो वीडियो आप देख सकते हैं, उससे आपको रफली आइडिया लग जाएगा कि इतना मार्क है मेरा तो हम सेफ है। तो चलिए हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।